नमस्कार दोस्तो मैं भी नई इंफर्मर आप सभी को स्वागत करता है दोस्तो जब भी बेस्ट इंवेस्टमन प्लान की बात आती है तो PPF का नाम जरूर आता है PPF स्कीम चार बातें हर ब्यक्ति जानता है जैसे कि पहला PPF एकाउंट बैंक या पॉस्ट ओपिस में कहीं भी खुलवा सकता है दुसरा PPF एकाउंट पंदरा साल के लिए खुल जाता है तिसरा इसमें कंपाउंडि ब्याज मिलता है चोथा इंकम टेक्स में एटीसी के तहर डेड़ लाग की टेक्स बेनिफिट भी मिलता है इसके अलावा भी दो और PPF एकाउंट खुलवाने के फायदे हैं जो बहुत कम लोग को ही पता है पहला कंट्रिब्यूशन के साथ एकाउंट एक्स्टेंड कराना और दूसरा बीना पैसे डाले एकाउंट एक्स्टेंड कराना दोस्तो इस वीडियो में इन दोनों फायदे के बिस्तार से बताने जा रहा हूँ इसके नियम जान लेना बहुत जरूरी है उससे पहले वीडियो पसंद आये तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तो आप सभी जानते हैं पीपी अप एकाउंट 15 साल के लिए खुला जाता है अगर आप चाहे तो 15 साल पुरा हो जाने के बाद भी पीपी एकाउंट को आगे जारी रख सकते हैं तो 15 साल पूरा होने के एक साल पहले देनी होगी इस बात का खास दिया रखियेगा और एक extension फॉर्म भरकर उसी बैंक या पोस्ट आफिस के ब्रांच में जमा करनी होगी जहां पर आपका PPF एकाउंट है अगर आपका समय रहते इस फॉर्म को जमा नहीं कर पाते हैं तो आपका PPF एकाउंट extension नहीं हो पाएगा PPF एकाउंट को 5-5 साल के लिए ही extension किया जाता है दोस्तों आप जानते हैं बीना फार्म भरे बीना अप्लिकेशन दिये भी आपका PPF एकाउंट extension हो जाएगा वह कैसे आईए जानते हैं जैसे कि अगर आपका PPF एकाउंट 15 साल पूरा हो गया और आपने एकाउंट से ऐसे नहीं निकालते हैं extension फार्म भी भरकर बैंक को जामा नहीं करते हैं तो क्या होगा कि आपका एकाउंट का extension अपने आप ही हो जाएगा और इसका फैदा है यह होगा कि PPF एकाउंट में आपकी जितनी भी रखम जामा है उस पर बैंक के आपर स्टोपी से बेयाज अपने आप मिलता रहेगा लेकिन आप चाहे तो एकाउंट से कभी भी और कितना भी पैसा निगाल सकते हैं आपकी मर्जी है पुरा पैसा भी निगाल सकते हैं यह रूल है बीना कंटिबूशन के एकाउंट एक्स्टेंशन कराने का देखिए दोस्तों PPF एकाउंट बहुत ही बढ़िया इन्वेस्टमेंट प्लान है गरांटी के साथ आपको रिटर्न में मिलता है इसमें इन्वेस्टमेंट करके एक दिन क्रोड़ पतिप बन सकते हैं इसलिए मेरा सलाह है कि PPF एकाउंट जरूर खुलवाएं मैं भी खुला रखा हूं इसी के साथ वीडियो को स्वाप करता हूं कैसा लगा मेरा वीडियो कॉमेंट कर जरूर बताएगा वीडियो पसंद आये तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें रखिए अपना ख्या धन्यवाद